हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel pankajshah पर और आप हैं पंकज सर के साथ। क्या आप computer फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं computer programming? तो ये वीडियो आपके लिए है। बने रहिए इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ सीखने के लिए computer programming in Visual Basic 2008। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Visual Basic 2008 में मैथमेटिकल कैलकुलेशन का प्रोग्राम कैसे बनाया जाता है। तो पहले देखते हैं कि ये प्रोग्राम कैसे वर्क करता है और फिर बात करेंगे कि इस प्रोग्राम को बनाने के लिए Visual Basic के कौन से कंट्रोल्स का यूज़ किया गया है और कौन से कमांड्स का यूज़ कहाँ पे कैसे करेंगे। तो आइए प्रोग्राम रन करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे स्टैंडर्ड टूल बार में एक रन का बटन दिया हुआ है, आप इस पे प्रेस करेंगे और ये आपके प्रोग्राम का आउटपुट डिस्प्ले हो गया। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरा कर्सर ब्लिंक कर रहा है। ये टेक्स्ट बॉक्स वन है, टेक्स्ट बॉक्स वन में मैंने लिख दिया 101 और, अ, second text box enter your second number पूछ रहा है, यहाँ पे मैं लिख दूंगा 5। अब देखते हैं कि ये एडिशन बटन पे क्लिक करने से क्या होता है। आप आउटपुट देख रहे हो 106। अगर मैं इसका सब्ट्रैक्शन करूं तो आप देख रहे हैं 96 आ गया। अगर मैं मल्टीप्लिकेशन बटन पे क्लिक करूं तो इसका मल्टीप्लिकेशन हो गया 505 और अगर हम डिवीजन बटन पे क्लिक करें तो आप देख पा रहे हैं कि इसका आंसर आ गया 20.2। तो चलिए अब आपको समझ में आ गया कि ये प्रोग्राम कैसे वर्क कर रहा है। अब देखते हैं कि इस प्रोग्राम को बनाने के लिए हमने कौन से कंट्रोल्स का यूज़ किया और कौन से कमांड का कहाँ पे कैसे यूज़ करेंगे। तो इस प्रोग्राम को स्टॉप करने के लिए फिर से स्टैंडर्ड टूल बार में आ जाएंगे। आप मेरा माउस पॉइंटर पे ध्यान देंगे, यहाँ पे स्टॉप का बटन दिया हुआ है। आपको Visual Basic में कोई भी प्रोग्राम स्टॉप करना हो तो आप इस बटन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे आप वापस अपने डिज़ाइन मोड में आ जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि हमने कौन से कंट्रोल्स का यूज़ किया। आप देख पा रहे हैं कि ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन जो लिखा हुआ है ये है एक लेबल। लेबल क्या है, हम यूज़र, यूज़र से अगर हमें यूज़र को कुछ भी डिस्प्ले करना हो तो हम लेबल का यूज़ करेंगे।
एंटर योर नंबर, यूज़र को हमें डिस्प्ले करना है, हम यूज़र को पूछ रहे हैं, यूज़र को इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे इस टेक्स्ट बॉक्स में उसे फर्स्ट नंबर एंटर करना है और ये दूसरा वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें उसे सेकंड नंबर इंसर्ट करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने लेबल यूज़ किया हुआ है। तो यहाँ पे ये लेबल हैं, तीन लेबल हैं। अब आप देख रहे हैं एक और लेबल मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, जिस लेबल का यूज़ होगा हमें आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए। तो ये एक लेबल मैंने बनाया। इसके अलावा आप देख पा रहे हैं कि ये दो टेक्स्ट बॉक्सेस हैं। Text box is useful for accepting data from the user, यानी कि हमें यूज़र से जब भी कुछ डेटा एंटर करवाना है, यूज़र को कुछ एंटर करवाने की परमिशन देनी है, तब यूज़र हमेशा अपना डेटा इस टेक्स्ट बॉक्स में एंटर करेगा। अब बात करते हैं कि ये एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के ये जो सिंबल दिख रहे हैं ये क्या है? ये है एक बटन। बटन आप प्लेस करेंगे with the help of this control. तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कंट्रोल बॉक्स दिया हुआ है और इसमें आपको सारे कंट्रोल्स अवेलेबल हैं, जैसे बटन है, लेबल है। आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख पाएंगे कि टेक्स्ट बॉक्सेस हैं। आइए मैं आपको एक डेमो करके बताता हूँ। मान लीजिए कि ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन का लेबल अभी नहीं है। अगर मैं इसे हटा दूं तो इसको डिलीट करने के लिए इस जस्ट इसे सिलेक्ट करेंगे और डिलीट बटन पे क्लिक कर देंगे। अब हम यहाँ से लेबल क्लिक करते हैं और इस लेबल को अपने फॉर्म पे माउस पॉइंटर को इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। अब आप देख पा रहे हैं कि ये लेबल तो बहुत ही छोटा हो गया। तो इस लेबल को बड़ा करने के लिए और इसको कस्टमाइज़ करने के लिए इसकी प्रॉपर्टी है ऑटो साइज। आप देख पा रहे हैं मेरा mouse pointer auto size property की बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू ट्रू है, इसे हम फॉल्स कर देंगे। अब आप देख पा रहे हैं कि जैसे ही मैंने इसे फॉल्स किया, अब यहाँ पे डॉटेड पॉइंट्स आ गए और मैं अपने लेबल को इस तरह से इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता हूँ। ओके, अब इस लेबल के अंदर हमें लिखना है मैथमेटिकल कैलकुलेशन, यानी कि लेबल को इसकी फेस वैल्यू देनी है। तो इस लेबल को सिलेक्ट करने के बाद इसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी में जाएंगे और टेक्स्ट प्रॉपर्टी में यहाँ पे बाय डिफॉल्ट लिखा हुआ है लेबल 4, इसे रिमूव करके हम लिखेंगे मैथमेटिकल कैलकुलेशन और एंटर की प्रेस करेंगे। आप देख पा रहे हैं कि जैसे ही मैंने टेक्स्ट प्रॉपर्टी लेबल की टेक्स्ट प्रॉपर्टी में लिखा फॉरन फॉर्म के ऊपर जो लेबल प्लेस हुआ था उसकी फेस वैल्यू यानी कि आपको जो सामने दिखेगा वो यहाँ पे डिस्प्ले हो गया। लेकिन अभी भी इसकी फॉन्ट चेंज करना बाकी है, तो इस लेबल को सिलेक्ट करते हुए हम इसकी फॉन्ट प्रॉपर्टी में आएंगे। आप देख पा रहे हैं फॉन्ट के पास एक बटन दिया हुआ है थ्री डॉट्स का, इस बटन पे क्लिक करेंगे, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। अब फॉन्ट मुझे यही रखना है, लेकिन मैं इसकी फॉन्ट साइज बढ़ाना चाहता हूँ, 24 करना चाहता हूँ, इसे बोल्ड करना चाहता हूँ, तो ओके कर दिया। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इसका फॉन्ट चेंज हो गया। अब आपको क्वेश्चन होगा कि सर इसका तो बैकग्राउंड भी कुछ डिफरेंट था, तो चलिए देखते हैं इसका बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं with the help of background property. Absolutely right, click करेंगे और कस्टम टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैंने पिंक कलर लिया हुआ था, आप क्लिक करेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। अब आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर, कर सकते हैं। ये देखिए फोर हेडेड माउस पॉइंटर आया, आप इसको थोड़ा सा स्लाइटली ऊपर लेके सेटअप कर सकते हैं। तो जिस तरह से ये मैंने ये वाले लेबल को सेटअप किया, same to same enter your first number, enter your second number, ये भी एक तरह के लेबल्स हैं और सेम टू सेम इसी तरह से आप इन लेबल्स को क्रिएट करेंगे। अब देखते हैं कि टेक्स्ट बॉक्स किस तरह से बनाएंगे। ये मान लीजिए ये टेक्स्ट बॉक्स मैंने बनाया है, टेक्स्ट बॉक्स टू, इसे मैं डिलीट कर रहा हूँ और आपको डेमो दिखाने के लिए ये टेक्स्ट बॉक्स मैं फिर से प्लेस करता हूँ। तो यहाँ पे कंट्रोल लेंगे टेक्स्ट बॉक्स और फिर, अ, फॉर्म पे आके आप टेक्स्ट बॉक्स को इस तरह से ड्रॉ करेंगे। लेकिन आप देख पा रहे हैं कि टेक्स्ट बॉक्स तो बहुत छोटा है। अब मुझे इसको वापस कस्टमाइज करना है, तो टेक्स्ट बॉक्स की मल्टी लाइन प्रॉपर्टी, ओके, इसकी मल्टी लाइन प्रॉपर्टी को आपको ट्रू कर देना है। ये बाय डिफॉल्ट फॉल्स है, हम इसे ट्रू करेंगे। आप जैसे ही देखेंगे आप हमने इसे ट्रू किया, फौरन टेक्स्ट बॉक्स की चारों तरफ डॉटेड पॉइंट्स आ गए। अब मैं अपनी मर्जी से टेक्स्ट बॉक्स को छोटा बड़ा कर सकता हूँ। तो आपने देखा कि इस तरह से हमने टेक्स्ट बॉक्स को भी चेंज कर दिया। अगर आप टेक्स्ट बॉक्स का कलर चेंज करना चाहते हैं तो टेक्स्ट बॉक्स की बैकग्राउंड प्रॉपर्टी में जाके आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। अब टेक्स्ट बॉक्स के नीचे आप देख पा रहे हैं कि ये क्या है, ये भी एक तरह का लेबल है। कैसे पता चला? आप देखिए मेरा माउस पॉइंटर प्रॉपर्टी विंडो जो दिख रहा है, मैंने अपने वीड-, part one, video part one में ऑलरेडी इसे एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे देखिए लेबल थ्री दिख रहा है, यानी कि ये एक लेबल है और मैंने इसे भी कस्टमाइज किया हुआ है ऑटो साइज प्रॉपर्टी फॉल्स करके। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे ये जो बटन्स दिख रहे हैं, ये बटन्स हमने कैसे प्लेस किए। तो सेम मेथड है, आप बटन पे क्लिक करेंगे और बटन पे क्लिक करके बटन यहाँ पे उसी तरह से आप बटन को ड्रॉ करेंगे। अब बटन ड्रॉ कर लिया, अब इस बटन के ऊपर लिखेंगे कैसे, तो बटन की भी टेक्स्ट प्रॉपर्टी होगी। बटन की टेक्स्ट प्रॉपर्टी भी इस वक्त बटन फाइव लिखा हुआ है। यहाँ पे मान लीजिए मैंने लिख दिया क्लियर, क्लियर लिख के एंटर कर देंगे। अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे तो हो गया ये क्लियर, लेकिन इसका बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं हुआ। तो हम इसकी बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी में जाएंगे। किसकी बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी में हम गए? बटन सिलेक्टेड है और बटन की बैकग्राउंड प्रॉपर्टी में हमने कस्टम टैब लिया और यहाँ पे आप जो भी कलर चाहो, मान लीजिए मैं यहाँ पे ये वाला कलर लेना चाहता हूँ, तो इस पर क्लिक किया और आप देख पा रहे हैं कि ये कलर यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गया। तो इस तरह से हम लोग बटन प्लेस कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने इतने कंट्रोल्स का यूज़ करके सबसे पहले हमने फॉर्म डिज़ाइन कर लिया। अब फॉर्म डिज़ाइन करने के बाद बात आती है कि इस फॉर्म के ऊपर coding कहाँ पे करेंगे और कैसे करेंगे और कौन सी coding करेंगे। तो नॉर्मल बात है कि आप एडिशन करना चाहते हैं कब, जब आप ऐड एडिशन बटन पे क्लिक करें तब इस बटन पे क्लिक करने से आप चाहते हैं कि दो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो नंबर है उसका प्लस होके आपके लेवल पे आ जाए। तो इसका मतलब है कि आप इस पे क्लिक करेंगे तब ये होना चाहिए, मीन्स आप इवेंट किस पे फायर कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर बटन पे, यानी कि आप coding कहाँ लिखेंगे, इस एडिशन बटन पे। उसी तरह से सब्ट्रैक्शन करना चाहते हैं तो सब्ट्रैक्शन वाले बटन पे आप क्लिक करना चाहेंगे। तो उसी तरह से हम coding कहाँ पे करेंगे, सेम बटन पे। तो आइए देखते हैं कि इसकी coding क्या की हुई है। तो coding करने के लिए हम इस पर्टिकुलर बटन पे डबल क्लिक करेंगे, यानी कि visual basic में आप जिस भी कंट्रोल पे coding करना चाहते हो उस पर डबल क्लिक करके उसका कोड विंडो आप ओपन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये प्राइवेट सब बटन वन अंडरस्कोर क्लिक करके ये पूरा एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। इस प्रोग्राम में लिखा हुआ है लेबल थ्री डॉट। अब ये लेबल थ्री क्या है? लेबल थ्री है ये आपका आउटपुट विंडो पे जो रेड कलर का लेबल दिख रहा है, यहाँ पे मैं अपना आउटपुट लेना चाहता हूँ तो इसका नाम है लेबल थ्री। तो यहाँ पे मैंने लिखा है लेबल थ्री और उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी। अब ये डॉट क्या है इसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ लेबल सिक्स और मैंने किया डॉट, तो डॉट करने से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी प्रॉपर्टी विंडो डिस्प्ले नहीं हुआ। इसका मतलब है कि लेबल सिक्स नाम का कोई लेबल कंट्रोल मेरे फॉर्म पे नहीं है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेबल थ्री डॉट, अब जैसे ही लेबल थ्री डॉट किया तो आप देख पा रहे हैं कि एक प्रॉपर्टी विंडो आपके सामने खुल गया। इसका मतलब है कि मेरे फॉर्म के ऊपर लेबल थ्री नाम का एक कंट्रोल ऑलरेडी है। तो अब लेबल थ्री की कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ करके मैं आउटपुट डिस्प्ले करूंगा, टेक्स्ट प्रॉपर्टी। इसलिए हमने टेक्स्ट प्रॉपर्टी सिलेक्ट की और एंटर की पे प्रेस कर देंगे।
अब उसके सामने लिखेंगे इक्वल टू। इक्वल टू लिखने के बाद मैंने लिखा वेल। वेल का मतलब क्या है? वेल एक फंक्शन है। वेल फंक्शन के थ्रू हम visual basic को समझा रहे हैं कि टेक्स्ट बॉक्स वन और टेक्स्ट बॉक्स टू के अंदर यूज़र ने जो कुछ भी नंबर लिखा है वो नंबर है, वो टेक्स्ट नहीं है। आप उस नंबर को वैल्यू में कन्वर्ट करो तो वेल फंक्शन है जिसके थ्रू टेक्स्ट बॉक्स के अंदर की जो भी वैल्यू है उसे नंबर में कन्वर्ट किया जाता है। अगर आप वेल नहीं लिखेंगे तो visual basic समझेगा कि ये अल्फ़ाबेट है और उसको हमें समझाना है कि नहीं, ये अल्फ़ाबेट नहीं है, ये नंबर है, इसलिए हमने लिखा in bracket val in small bracket text box one dot text plus val in small bracket text box two dot text और फिर ब्रैकेट हमने क्लोज कर दिया। तो ये आपका हुआ एडिशन का फॉर्मूला, एडिशन का कमांड। ठीक है, अब आइए हम फॉर्म पे आते हैं और अब हम देखते हैं सब्ट्रैक्शन का फॉर्मूला क्या है। तो आप सब्ट्रैक्शन बटन पे आप डबल क्लिक कीजिए, देखिए यहाँ पे उसका भी एक पूरा coding लिखा हुआ है, सेम टू सेम coding है, बस यहाँ पे फ़र्क इतना है कि हमें एड प्लस की जगह पे माइनस सिंबल का यूज़ करना है। और उसी तरह से आप देख पा रहे हैं बटन थ्री यानी कि मल्टीप्लिकेशन है तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का सिंबल डाल दिया। बटन फोर डिवीजन का है तो यहाँ पे फ्रंट स्लैश डिवीजन का सिंबल आपने कीबोर्ड से डाल दिया। तो इस तरह से आप अपने जितने भी बटन्स हैं उसको कमांड दे सकते हैं। अब हमने एक क्लियर का बटन भी यहाँ पे रख दिया है, तो आप क्लियर बटन पे क्लिक करके क्या करेंगे, हम क्लियर बटन पे क्लिक करके दोनों टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू को क्लियर कर सकते हैं। तो मैं इसका कमांड आपको बता रहा हूँ, देखिए text box one dot text equal to double inverted comma open and close. उसी तरह से लिखेंगे text box two dot text equal to double inverted comma open and close. तो ये हो गया क्लियर का कमांड। अब प्रोग्राम को रन करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। मैं फिर से यहाँ पे एक नंबर लिख रहा हूँ, मान लीजिए मैंने इस बार नंबर लिखा हंड्रेड टेक्स्ट बॉक्स वन में, और टेक्स्ट बॉक्स टू में हम लिख रहे हैं नंबर टेन। आइए इसका एडिशन करके देखते हैं। 110 आया, सब्ट्रैक्ट 90 हो गया, मल्टीप्लिकेशन 1000 हो गया और इसका अगर हम डिवीजन करें तो 10 हो गया। लेकिन आप क्लियर बटन पे क्लिक करें तो क्या होगा, देखिए, अगर मैंने क्लियर बटन पे क्लिक किया तो दोनों टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू नील हो गई, यानी कि क्लियर हो गई। तो इस तरह से हम अपने प्रोग्राम को रन कर सकते हैं। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। वापस अपने ओरिजिनल स्टेटस पे आने के लिए हम स्टॉप बटन पे क्लिक करेंगे और डिज़ाइन मोड के बटन पे क्लिक करेंगे। तो ये प्रोग्राम आप इस तरह से बना सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो के नीचे दिए गए थंब सिंबल यानी कि लाइक बटन पे क्लिक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इस वीडियो का फायदा मिल सके। अगर आप चाहते हैं कि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पे आए तो इस वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और हाँ, बेल आइकॉन में ऑल बटन पे क्लिक करना ना भूलें। That's all for today's class. Goodbye and have a nice day.